ओम स्यांति, भगवान के बच्चों को संतुस्त रहना चाहिए, संतुस्ता संपोर्णता की पहचान है, बाबा सब को संतुस्त करते थे, और स्वयम तो इस वदिये प्राप्तियों से सदा ही संतुस्त थे, हम फॉलो फादर करें, हमारे चेहरे पर संतुस्ता की जलक होनी चाहिए, संतुस्ता और प्रसंता हमारी बहुत बड़ी पर्सनलिटी है, अगर हम भगवान को पाकर भी संतुस्त नहीं रहते, तो सोचो, भला और क्या पाकर हम संतुस रहेंगे, और ये भी याद रखना चाहिए, जो मनुस भगवान को पाकर संतुस्त नहुआ, वो कोई पदार्थ, वस्तु, वैभव, धन, संपदा पाकर कभी संतुस नहीं होगा, और अब की असंतुस्ता, द्वापरियुक से भी असंतुस्ता का अनुभव कराएगी, चाहिए कुछ भी हमारे पास होगा, हम सदा संतुस्ता की अगनी में जलते रहेंगे, दूसरों को देख कर संतुस्त होते रहेंगे, इसलिए अपनी नेचर बनाएँ, जो कुछ हमारे पास है, उसमें संतुस्त रहना, पहली चीज यही है, भले हम आगे बढ़ें, इसका अर्थिय नहीं होता, संतुस्त रहना माना, प्रोग्रेस न करना, परमोसन न लेना, बिजनस को न बढ़ाना, पढ़ाई न करना, नहीं, हम सब कुछ करें, जीवन में जो जरूरी है, वो सब करते रहें, और आगे बढ़ते रहें, लेकिन हमारी नेचर पूर्ण तया संतुस्त रहने की हो, जो हमारे पास है, उसमें भी हम संतुस्त, और जो हमें मिल गया है, उसमें भी हम संतुस्त, कभी-कभी क्या होता है, एक मनुस बहुत उंच से ही असंतुस्थ हो जाता है, निरास हो जाता है, ये गलत बात है, जीवन एक बहुत लंबी यात्रा है, इसमें यदियम छुच्छवटी बातों में असंतुस्थ होते रहेंगे, तो हमारी शक्तियां नस्थ होते रहेंगी, याद रखना है, हमारी संतुस्ता का प्रकास सारे संसार में फैलता है और संतुस्त मनिया प्रभू को बहुत प्रिय है, अब हम वस्तुए ले कर खुस होना चाहते हैं ये भगवान के प्रिय बनना चाहते हैं उसके प्रिय बन जाएं तो वो हमें भरपूर कर देता है इसलिए आज सारा दिन हम संतुस रहेंगे दूसरों के व्यभार से भी संतुस्ट कर्मों से भी संतुस्ट अपनी महनत से भी संतुस्ट जहां हम रहते हैं उससे भी संतुस्ट जो कुछ भोजन हमें खाने को मिलता है उससे भी संतुस्ट जो पैनने को मिलता है उसमें भी संत्स्ट, कभी कभी, कंपेरिजन करने की नेच्चर, मन USको असंत्स्ट कर देती है, लेकिन हमें कंपेरिजन नहीं करना है, आज ये धारना हम बहुत पक्की करें, हमें किसी से तुलना नहीं करनी है, हमारे पार्ट जो कुछ है वो बहुत अच्छा है हमारा पार्ट जो है वो बहुत बहुत सुन्दर है अपने पार्ट को एंजोय करें अपने प्राप्तियों को एंजोय करें अपनी सुखी रोटी को एंजोय करें दूसरे की घी लगी रोटी को देखकर अपनी सुख ही रोटी का आनंद गवान दें, तो आज सारा दिन बहुत सुन्दर अभ्यास करेंगे, पहुचेंगे सुक्सम लोक में, बाबा के साथ, बाद दादा के साथ डांस करेंगे, हाथ मिलाएंगे, गले लगेंगे, द्रश्टी लेंगे, और फिर देखो, बाबा कहता है, बच्चे, परमधाम में चलो, वो तुम्हारे परमपिता, ज्यान सुर्ये, उसकी केरणों के नीचे वैठ जाओ, और हम पोच जाते हैं महां, फिर महा से वापिस बुलाता है, बाबा और कहता है, जाओ नीचे, वो तुम्हारा शरीर, उसमें परवेश करो, और मैं आत्मा उड़कर, उसमें परवेश कर लेती हूं, भ्रकुटी सिंगासन पर चमक रही हूं, फिर वापिस, और इस तर है, फिर बाबा कहता है, जाओ परमधाम, सर्व शक्तिवान के खिरणों के नीचे, फिर मैं वहां चली जाती हूं, कुछ देर बैठने के बाद बाबा कहता है, वापिस, और मैं वापिस सुक्स लोक में, फिर कहता है, जाओ तुम्हारा शरीर नीचे उसमें परवेश करो, मैं फिर उसमें परवेश कर लेती हूं, और फिर वापिस, ये बहुत अच्छा खेल हो जाएगा, योग को इस तरह ह मनोरंजन बनाएंगे, खेल बनाएंगे, और सारे दिन का आनंद लेंगे, ओम्शांति